तो आज हम बात करेंगे बजाज की बाइक के बाड़े में तो आप लोगों को जैसा कि पता होगा कि बजाज वालों ने कुछ छे बाइक्स को रिवील करने का लॉंच करने का प्लान बनाया था जिसमें से एनेस 400 भी है तो जो बजाज के ओनर राजीव बजाज वो उन्होंने क्लियर किया था कि बिग पलसर आने वाली है तो उसी के बाड़े में आज आपको बताऊंगा कि बजाज की पलसर एनेस 400 यह कब तक आने वाली है और क्या कुछ फीचर इसमें रहने वाले हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं इससे पहले मैं आपको बता दू अगर ह कंफर्म किलियर डेट तो अभी तक पता नहीं चले हैं बट हो सकता है कि यह इस यहर के एंड तक में आपको यह देखने को मिल जाए और कंफर्म यह देखने को मिल जाए क्यूंकि इसमें चेंजिंग के बाड़ें बात देगा तो इसमें जो डूमिनार 400 वाला इंजन ही इस करके देगी और इसमें फुली टी डिस प्रेय आपको स्पीडियो मीटर में आपको मिलेगा और लुक इसके जो आना थोड़ा बलकी टाइब के और हैवी होंगे बट लुक की में बाते करो अगर तो इसमें जोने लुक एस आपको आपको इन जो टूंडे आती है वैसी ही ल आपको इसमें देखने को मिल जाएंगी तो काफी अच्छे फीचर्स के साथ भी यह लाँच होने वाली है जो अच्छे खासे और इसकी मैं प्राइजिंग की बाते करूं तो यह आपको जो देखने को मिलेगी प्राइजिंग की बात मैं कर रहा हूं यह 2.5 लैक के आसपास ही आपको देखने को मिलेगी इससे ज्यादा ऊपर नहीं जाने वाली है इसका प्राइस क्योंकि जहां तक बजाज की बाइक्स के प्राइस जो आना लोर सेग्मेंट में रहता तो समझ लो यह 2.5 लैक के आसपास जो आपको यह इंडियन टूविलर मार्केट में आपको बहु कर दो में प्राइस